अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider tv. दोस्तों, दुनिया का हर इंसान मौत से डरता है। ऑफ कोर्स मरना भला किसे पसंद हो सकता है, लेकिन अब हर किसी में इतनी अकल नहीं होती। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो मौत के साथ डेट पर ही चले जाते हैं। वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको अपनी हरकतों की वजह से मरने वाले दुनिया के सबसे स्टूपिड लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, अगर हेलमेट्स की बात की जाए तो इन्हें तकरीबन दुनिया के तमाम कंट्रीज में ही पहनना मस्ट होता है। इसकी रीजन ये है कि हेलमेट एक्सीडेंट की सूरत में मेजर इंजरी से बचाता है, लेकिन कुछ लोगों को ऐसा कीड़ा होता है कि वो हेलमेट पहनने को मौत समझते हैं। 2011 में पापा के परों की एक टीम न्यूयॉर्क की सड़कों पर स्ट्राइक करने के लिए निकली हुई थी। ये छक्के हेलमेट के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। इनका मानना था कि बाइक चलाते वक्त हेलमेट पहनने की कोई जरूरत नहीं होती, इसलिए इस कानून को खत्म किया जाए। खैर, इन लोगों में एक बंदा सबसे ज्यादा शोखा हो रहा था। इसने हाथ में एक पोस्टर पकड़ा हुआ था और साथ में बाइक भी चला रहा था। वेल, ये रैली में सबसे फ्रंट पर बाइक चला रहा था और बाइक की स्पीड भी काफी तेज थी। जैसे ही इसने बाइक रोकने के लिए जोर से ब्रेक लगाई तो इसका बैलेंस आउट हो गया और ये सर के बल सीधा जमीन पर आ गिरा। वेल, इस शैम्पू ने हेलमेट तो पहले ही नहीं पहना हुआ था, अब जब ये जमीन पर गिरा तो इसका सर इतनी जोर से पटका कि इसकी वहीं पर ही डेथ हो गई। डॉक्टर्स का कहना था कि अगर इसने हेलमेट पहना होता तो ये मरने से बच जाता, लेकिन शैम्पू के सर पे कौन से सींग होते हैं। ये बंदा हेलमेट के खिलाफ ही एहतजाज कर रहा था और इसी के ना पहनने की वजह से इसकी डेथ हो गई। वेल, इससे ज्यादा एम्बेरसिंग डेथ दुनिया में और कोई नहीं हो सकती। दोस्तों, ये सन 2000 की बात है कि जर्मनी के अंदर एक कपल रहता था। एक दिन इन दोनों ने एक दूसरे शहर में आउटिंग करने का प्लान बनाया और इन्होंने एक 10 मंजिला होटल में रात भी गुजारनी थी। इन लोगों ने पैसे तो रूम के पे किए थे, लेकिन जब रात हुई तो ये दोनों कुछ ज्यादा ही रोमांटिक हो गए और इन्होंने सोचा कि क्यों ना खुले आसमान के नीचे लेटकर सितारे देखते हुए रोमांस किया जाए। सो इन लोगों ने रूम से अपने बिस्तर उठाए और सीधा छत पर पहुंच गए। ये दोनों इतने नॉनसेंस थे कि इन्होंने सोने के लिए छत के कॉर्नर वाली जगह सेलेक्ट की जहां पर कोई बाउंड्री तक नहीं थी। खैर, इन्होंने बिस्तर बिछा लिए और बाबू शोना करते करते आराम से सो गए। सुबह जब पुलिस ने आकर इस बंदे को उठाया तो इसने देखा कि इसकी गर्लफ्रेंड वहां मौजूद ही नहीं थी। असल में रात के वक्त जब ये लोग खुले आसमान के नीचे सो रहे थे तो इसकी बाबू शोना ने जैसे ही करवट बदली तो वो छत से नीचे गिर गई। मजे की बात यह है कि वो बेचारी 10 मंजिला इमारत से नीचे गिर गई और इस बंदे को पता तक नहीं चला। खैर, इतनी ऊंचाई से गिरने की वजह से उस लड़की की इंस्टेंटली डेथ हो गई थी। वेल, अब बंदा ओपन माइंडेड माहौल में मजे लेने की कोशिश करेगा तो ऐसा तो होगा ही। अब इससे बड़ी हमाकत और भला क्या हो सकती है।
दोस्तों, वैसे तो दुनिया में बहुत से शातिर कार थीव्स मौजूद हैं, लेकिन कहते हैं कि चोरी करने के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है। सन 1990 में एक चोर के साथ ऐसा वाकया पेश आया जिसे सुनने के बाद चोर भी दंग रह जाएंगे। वेल, इस चोर का ताल्लुक सिडनी ऑस्ट्रेलिया से था। एक दिन इसने किसी फैक्ट्री के सामने खड़े एक पिकअप ट्रक को चोरी करने का प्लान बनाया। जब रात हुई तो ये ट्रक चोरी करने के लिए निकल पड़ा। पहले इसने पुराने घिसे पिटे तरीके इस्तेमाल करके ट्रक को स्टार्ट करने की कोशिश की, लेकिन जब ये स्टार्ट नहीं हुआ तो इसके दिमाग में एक और आइडिया आया। इसने सोचा कि क्यों ना ट्रक के पुर्जे खोलकर चोरी कर लिए जाएं। वैसे तो इसका प्लान काफी अमेजिंग था, लेकिन उस शैम्पू ने सबसे पहले गाड़ी का इंजन निकालने का फैसला किया। ये इंजन के एग्जैक्ट नीचे लेट गया और टूल से इसके पेच खोलने स्टार्ट कर दिए। वेल, अभी ये इंजन के पेचों को खोल ही रहा था कि इंजन भारी होने की वजह से खुद ही लूज हो गया और सीधा इसके सीने पर आ गिरा। इसने इंजन हटाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो पिकअप ट्रक और इसके इंजन के दरमियान में फंस चुका था। अब ये ना तो सांस ले सकता था और ना ही वहां से हिल सकता था। आखिरकार इसका दम घुट गया और ये इंजन बेचने से पहले ही अल्लाह को प्यारा हो गया। लेकिन स्टोरी यहां पर खत्म नहीं होती, बल्कि इससे भी शॉकिंग बात यह है कि जब अगली सुबह पुलिस इन्वेस्टिगेशन करने के लिए पहुंची तो ट्रक की ऑनर ने इन्हें बताया कि ये गाड़ी और इसका इंजन दोनों ही खराब हैं और अगर वो चोर इससे ट्रक वैसे ही मांग लेता तो ये इसे खुशी से दे देता, क्योंकि ये ट्रक से वैसे ही तंग था। अब इससे ज्यादा बैड लक और भला क्या हो सकती है। दोस्तों, ये बात तो बच्चे भी जानते हैं कि बॉम्ब जितनी खतरनाक चीज दुनिया में और कोई नहीं होती। जब ये ब्लास्ट होता है तो एक सेकंड से भी कम वक्त में सब कुछ तबाह कर देता है, फिर चाहे वो कोई चीज हो या फिर इंसान हो। लेकिन क्या हो अगर कोई शख्स बॉम्ब पर ही एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट कर दे। वेल, 2022 में एक जर्मन रेजिडेंट के हाथ कहीं से ग्रेनेड लग गया। इसने बेवकूफ ने सोचा कि क्यों ना इस ग्रेनेड को ओपन करके देखा जाए। ये असल में देखना चाहता था कि इस बॉम्ब के अंदर आखिर ऐसी कौन सी चीज होती है जिसकी वजह से ये इतने ज्यादा खतरनाक तरीके से ब्लास्ट हो जाते हैं। खैर, इसने बॉम्ब को खोलने की कोशिश स्टार्ट की। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसने चाकू की मदद से इसे दरमियान से काटने की कोशिश की, लेकिन ये नहीं कटा। तो इसने इसे दरमियान से काटने के लिए इसे कटिंग मशीन के अंदर डालने का फैसला किया। जैसे ही ग्रेनेड कटर के साथ लगा, इसके सेंटर में कट लग गया और इसके साथ ही स्पार्किंग स्टार्ट हो गई और अगले ही लम्हे ग्रेनेड ब्लास्ट हो गया। अफसोस की बात यह है कि इससे पहले कि भाई को पता चलता कि ग्रेनेड के अंदर होता क्या है, इसकी डेथ हो गई थी। इससे तो अच्छा था कि ये शैम्पू यूट्यूब पर ग्रेनेड की वीडियो देख लेता। ये सच में हमाकत है। दोस्तों, 2013 में फ्लोरिडा के अंदर एक शख्स रहता था। इसकी आदत थी कि ये हमेशा शराब पी के उल्टी सीधी हरकतें करता रहता था। सबको इसकी आदत का पता था और इसके करीबी लोग नशे की हालत में इसे संभालते रहते थे। लेकिन एक दिन ये किसी मॉल के सेवंथ फ्लोर पर बैठकर शराब पी रहा था। इसने इतनी ज्यादा शराब पी ली कि अपने होश खो बैठा। ये बंदा लिफ्ट के पास गया और ओपन का बटन प्रेस करे बगैर ही हाथों से ही लिफ्ट का दरवाजा ओपन करना स्टार्ट हो गया। वेल, इसके फोर्स लगाने पर लिफ्ट का दरवाजा तो खुल गया, लेकिन लिफ्ट अभी नीचे पहले फ्लोर पर थी।
ये जहाज नशे में इतना धुत था कि इसने लिफ्ट का बेल्ट पकड़कर टार्जन स्टाइल में नीचे जाने का फैसला किया, लेकिन जैसे ही इसने नीचे छलांग लगाई ये सर के बल लिफ्ट के ऊपर जा गिरा। इसके सर पर इतनी शदीद चोट आई कि इसकी मौके पर ही डेथ हो गई। वेल अब बंदा शराब पीकर टार्जन बनने की कोशिश करेगा तो रिजल्ट तो भयानक ही होगा।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।